जैसे आम कहावत होती है, और मैं सर से भी इसमें जो है कंसेंट चाहूँगा कि कहते हैं कि सूरज के नीचे आने वाली हर चीज upsc का विषय हो सकता है। मतलब कहते हैं कि सूर्य की रोशनी के नीचे जो कुछ भी है वो upsc के लिए अवेयरनेस का टॉपिक है। तो क्या मतलब जीवन आपका लग जाएगा कि सब कुछ पढ़ने में, सब कुछ में तो समुद्र की गहराइयों से लेकर एवरेस्ट की ऊंचाइयों तक, अंतरिक्ष में जो है गहराइयों में हमारे पास इतनी चीजें पढ़ने को, क्या सब कुछ पढ़ने के लिए आपके पास टाइम है? यहीं पर टीचर की आवश्यकता पड़ती है, यहीं पर स्पेशलिस्ट या विशेषज्ञ की आवश्यकता पड़ती है, जो ये बताता है कि अवेयरनेस किन चीजों के बारे में, किन चीजों के बारे में, राइट। यानी आपको यहाँ पता होना चाहिए कि मुझे क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। बहुत से स्टूडेंट आते हैं मेरे पास जो कहते हैं कि सर आ, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, सर सारी चीज करंट अफेयर्स है, खेल कूद, संस्कृति, इतिहास, भूगोल, हर जगह जो है वो जुड़ा हुआ है। इतना टाइम है आपके पास कि जो है वो आप पंद्रह बीस साल जो आप इसके लिए पढ़ते रहो और उसके बाद आप एग्जाम देने जाओ। एग्जाम की रिक्वायरमेंट हमें समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो बॉडी आपसे एग्जाम ले रही है वो ये जानना चाहती है कि आप उसके विषय में जागरूक हो या नहीं हो। जागरूकता जहाँ अगर मैं सबसे पहले बात करूँ, टू द पॉइंट मुद्दे की अगर मैं बात करूँ, तो जागरूकता में जो सबसे बड़ी चीज है वो है भारत को जानो। सारे टॉपर्स यही कहते हैं, भारत को जानो, know your country, know India, ठीक है। यहीं पे आपको करंट अफेयर्स पता चलेगा, भारत को जानो। और जब मैं भारत की बात करता हूँ, ध्यान रखिएगा, तो हर तरह से किसी भी एग्जाम में किसी भी सेगमेंट के तीन भाग होते हैं। भारत एक बहुत बड़ी सांस्कृतिक विरासत है, हमारी संस्कृति, हमारी धरोहर बहुत प्राचीन है। तो हमारा एक अतीत यानी हमारा एक पास्ट है, राइट, हमारा एक पास्ट है। हम अपने जीवन काल में जब हम एग्जाम देने जा रहे हैं तो हम वर्तमान से होकर गुजर रहे हैं और वर्तमान की चुनौतियाँ, जैसे अगर हम देखें तो कभी 26 जनवरी में भारत के लाल किले पे जहाँ भारत का गौरव लहराता था, भारत का तिरंगा झंडा हटाकर कभी भी किसी का व्यक्तिगत झंडा वहाँ नहीं लगा। यह किसी राष्ट्र के गौरव की बात, ये एक बहुत ही अभूतपूर्व, एक बहुत ही अजीबोगरीब घटना है जिसके बारे में आने वाला समय जब इतिहास को झाँक कर देखेगा तो इसको अलग तरीके से बात करेगा, राइट। तो यहाँ पर भी हम वही बात करने जा रहे हैं, और अगर हम यहाँ पर वो बात करेंगे यानी हमारा एक प्रेजेंट है, हमारा एक प्रेजेंट है जहाँ से हम गुजर रहे हैं। आखिर क्यों ऐसी बातें हो रही हैं, सुधारों को लेकर विरोध क्यों हो रहा है, कृषि सुधारों की जो है प्रासंगिकता क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, आज सरकार किस तरह से काम कर रही, न्यायपालिका किस तरह से काम कर रही, क्या न्यायपालिका को कार्यपालिका के कामों में हस्तक्षेप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, दोनों मुद्दे हैं। समाज का एक वर्ग परिवर्तन का विरोध क्यों कर रहा है, क्या राजनीति समाज में जब परिवर्तन लाती है तो क्या अपनी जो वैल्यू है उसको खो चुकी है, क्या लोगों का अपने राजनेताओं पर विश्वास नहीं रह गया है, क्या हमारी संसद पर हमारा विश्वास नहीं रह गया, या कानून को हाथ में लेकर कुछ लोगों को इकट्ठा करके दबाव बनाना यानी प्रेशर ग्रुप को क्रिएट करना क्या आज हमारी वर्क कल्चर हो चुका है? क्या भारत की डेमोग्राफी को वाकई में आज जो चिंताएं हैं, आज जो बेरोजगारी है, आज जो हमारा युवा खाली बैठा हुआ है, क्या ये उसका एक हीट है? क्या ये बता रहा है कि आने वाला भविष्य बहुत चुनौतीपूर्ण होने वाला है? ये छोटी-छोटी हिंसाएं तो केवल एक नमूना है, आने वाले समय में ऐसी बहुत से वायलेंस का हमें सामना करना पड़ सकता है। दो बातें हो गई। और जब हम तीसरी बात करेंगे, जब कोई राष्ट्र होता है, हम हम इतनी गलत बातों के बारे में बात करें, लेकिन यही वो भारत है जिसने अमेरिका और ब्रिटेन की तुलना में सबसे तेजी से टीकाकरण अभियान चलाया। सबसे पहले वन मिलियन क्रॉस करने वाले देश हम हैं। ये वही देश है जिसने अपने न्यूनतम संसाधनों के माध्यम से आज पूरी दुनिया को वो वैक्सीन डिप्लोमेसी दिखा रहा है। वो कह रहा है कि भारत वसुधैव कुटुंबकम, जो कि हमारी संस्कृति का हिस्सा है, कि पूरा विश्व हमारा परिवार है। चाइना जहां पूरी दुनिया को कोरोना वायरस गिफ्ट करके गया, हम पूरी दुनिया को कोरोना वायरस की वैक्सीन गिफ्ट कर रहे हैं, जो ये बता रहा है कि भारत की मूल संस्कृति में वसुधैव कुटुंबकम आज हमारा कोर है, हमारा मुद्दा है। तो सवाल है कि हम किस भविष्य, यानी कि हम फ्यूचर की बारे अगर हम बात करेंगे तो हम किस भविष्य के बारे में बात कर रहे हैं। हमारे भविष्य के दो आयाम हमें दिखाई पड़ रहे हैं। यहां पर हमें आज की हिंसाएं बताती हैं कि भारत का युवा उग्र है, भारत का युवा जो है अगर उसको सही समय पे आपने सही रास्ते पे नहीं लगाया, जिस डेमोग्राफिक डिविडेंड को आज, आज आप कहते हैं कि मेरे पास डेमोग्राफिक डिविडेंड है, भारत दुनिया का वो देश है जिसके पास सबसे बड़ी यूथ आबादी है, अगर हमने इसको सही तरीके से नहीं लगाया तो यही डेमोग्राफिक कर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, अभिशाप में कन्वर्ट हो जाएगा। सवाल है कि भारत आज न्यूनतम संसाधनों में, आज बात हो रही है कि सन 2025 तक हम तेजस, डीआरडीओ हमारा जो इतने समय तक सोया पड़ा हुआ था, उसको उसकी क्षमताओं को कम करके दिखाया गया था, आज पूरी दुनिया को 2025 के बाद वो तेजस जो है वो एक्सपोर्ट करना शुरू कर देगा। भारत के इतिहास में हम अभी तक रशिया से, अमेरिका से, सबसे इजराइल से हम जहाज मांगते चले आए थे। पांच पांच राफेल जहाजों के लिए हमारा मीडिया आंखें फाड़े देख रहा था कि भारत में पांच राफेल आ रहे हैं। एक ऐसा देश जो एक अरब पैंतीस करोड़ से ज्यादा की आबादी का प्रतिनिधित्व करता है, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी का प्रतिनिधित्व करता है, दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है, इतनी बड़ी शक्ति है दक्षिण एशिया में, और उसके बाद आज वो अपने छोटे-छोटे जहाजों के लिए, अपने देश की रक्षा के लिए वो किसी दूसरे देश की दया पर निर्भर है। तो क्या ये हमारे ऊपर एक क्वेश्चन मार्क नहीं था? तो भारत का भविष्य कैसा होगा, भारत की भविष्य की आकांक्षाएं क्या होंगी? एक्चुअली में upsc इन दोनों का कॉम्बिनेशन लेता है और upsc में एक एस्पिरेंट से उम्मीद करता है कि एस्पिरेंट्स अपने अतीत और अपने वर्तमान का सही आकलन करते हुए भविष्य के भारत की नींव रखने में सबसे बड़ी महत्वपूर्ण योगदान वो देगा। मैंने क्या कहा? उसने कहा upsc रिक्वायरमेंट करता है कि एक युवा, चाहे वो गांव का हो, देहात का हो, हिंदी बेल्ट का हो, इंग्लिश बेल्ट का हो, वो अपने अतीत और वर्तमान से सीखते हुए, उसका एनालिसिस करते हुए, उसकी गहराइयों में जाते हुए वो भविष्य के भारत की नींव को रखेगा। चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर हो, चाहे वो कल्चरल सेटअप हो, चाहे वो भारत का अतिथि देवो भव हो, इनक्रेडिबल इंडिया का प्रोग्राम हो, भारत को सशक्त करना हो, भारत को वैज्ञानिक ताकत बनाना हो, भारत की जो विश्व गुरु बनने की आकांक्षाएं हैं उसमें जो रंग भरने का काम होगा वो यही ऑफिसर्स करेंगे जो भारतीय सिविल सेवा के अधिकारी होंगे।
अब यहीं पर जो है वो आपको कोर समझ में आ रहा होगा, यही वो महत्वपूर्ण चीज समझ में आ रही होगी कि हमें एक साथ तीनों चीजों को कॉम्बिनेशन लेके चलना पड़ेगा। हमारा अतीत, इसको चाहे आप आर्ट एंड कल्चर में पढ़ो, इसको चाहे हिस्ट्री में पढ़ो, इसको सांस्कृतिक धरोहर में पढ़ो, इसमें गो भारत के दर्शन में पढ़ो, इसको भारत की एथिक्स में पढ़ो, जिस भी पेपर में पढ़ना चाहो पढ़ो, या भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में जो हमने सीखा, जो हमारी धरोहर हमारी थाती रही है, उसको लेते हुए जब हमने अपने महान संविधान की रचना की, उन सभी को आप जोड़ो। भारत के वर्तमान को देखो, भारत के वर्तमान में चाहे वो चुनौतियां हो चाहे संभावनाएं हो, पीने के पानी की कमी है, जमीन की कमी है, कृषि खराब हो रही है, रोजगार नहीं है, भारत में महिलाओं की स्थिति बहुत बुरी है, जाति प्रथा की जकड़न है, भारत में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क है, बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो आज हमारी समस्याएं हैं। लेकिन वहीं भारत के पास एक युवा आबादी है, भारत के पास विश्वगुरु बनने की महत्वाकांक्षा है, भारत के इस अतीत में योग, दर्शन, चिकित्सा, आयुर्वेद और तमाम तरह की सामाजिक जो है वो धरोहर भी है, वो भी हमारे पास है। भारत आज, भारत का युवा नासा में है, सिलिकॉन वैली में है, ब्रिटेन के मेडिकल सिस्टम में है। आज भारतीय युवाओं को आज दुनिया, चाहे वो गूगल का अगर सीईओ हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, कहीं पर भी अगर आज हो, तो आज भारतीय युवाओं, उनकी प्रतिभा, उनकी ईमानदारी, उनकी निष्ठा के प्रति पूरी दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनियां जो कभी भी एशियाई युवकों को अपनी कंपनीज में नहीं लेती थी, आज वो युवक एशिया के, भारत के, आज इन कंपनीज के सिरमौर बने बैठे हैं, इनके टॉप पोस्ट पर बैठे हुए हैं। तो आज ये भारत की महत्वाकांक्षाएं हैं, ये भारत का वर्तमान है। अब सवाल है कि इन चुनौतियों और इन संभावनाओं को मिलाते हुए, एनालिसिस करते हुए, क्या आप एक ऐसे ब्यूरोक्रेट में परिवर्तित हो सकते हैं, एक ऐसे अखिल भारतीय सेवा का हिस्सा बन सकते हैं जो इस महान देश की भविष्य की रचना कर सके। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहां पर जो है वो सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट हमारा चलता है, यानी past, present and future. Past, present और फ्यूचर का जो हमारा कॉम्बिनेशन है, दिस इज upsc. तो सवाल है कि आप इन तीनों को कंबाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? किसी एक को पढ़ना दूसरे के साथ अन्याय होगा। अब यहां पर बात करते हैं, जब तीनों एक साथ आ जाते हैं, जब तीनों एक साथ आते हैं तो मुद्दों का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? मुद्दों का जन्म होता है। मुद्दे यानी इश्यूज बोलते हैं। बड़े ध्यान से समझना, अगर ये नहीं समझे तो जिंदगी भर मैगजीन्स पढ़ते रहोगे, तमाम नोट्स पढ़ते रहोगे, लेकिन तुम्हें नहीं समझ में आएगा upsc क्या आपसे पूछना चाह रहा है। ठीक है, अब आगे हम बढ़ते हैं मुद्दों की बात। सवाल यह है, जैसे कल की बात करें तो यह कृषि आंदोलन एक मुद्दा है। मुझे तुम बताओ, अगर आज मैं डिबेट कर दूं, यहीं पर अगर डिबेट कर दूं, तो देश दो भागों में बढ़ जाएगा। एक कहेगा सुधार होना चाहिए, एक कहेगा नहीं किसानों के साथ अन्याय हो रहा है। और आप देखिए पढ़े लिखे लोग, सेलिब्रिटीज भी इसमें दो हिस्सों में बटे हुए हैं। सवाल है कि मुद्दा जब होता है तो अब यहां पर मैं रिवर्स चलूंगा और आप इस अंतर को लिख लीजिएगा और समझ लीजिएगा upsc मुद्दों के बारे में बात करता है।
मुद्दों का एक अतीत होता है, हमेशा इस बात को ध्यान से समझिएगा कि मुद्दों का एक अतीत होता है, एक पास्ट होता है। मुद्दे प्रेजेंट में भी अवेलेबल होते हैं। और जैसे सरकार ने कहा कि डेढ़ साल तक हम इस बिल को नहीं लागू कराएँगे, हो सकता है कि भविष्य में भी इन मुद्दों का समाधान निकले या ना निकले। अब ये जो इश्यूज हैं, अब यहाँ पे समझिएगा, क्या किसानों का मुद्दा कोई आज का मुद्दा है? अगर आपको किसानों के मुद्दे में जाना है तो आपको कॉर्नवालिस का भूमि सुधार समझना पड़ेगा कि उसने कैसे लैंड रिफॉर्म करके गाँव में जो भूमि यानी कि लैंड का पूरा स्ट्रक्चर चेंज करके रख दिया था। तो मैं समझना पड़ेगा फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में जब हमने एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाने की बात की थी तो क्यों नेहरू महालनोबिस मॉडल में यानी सेकंड फाइव ईयर प्लान में मात्र पाँच साल के बाद हमने उस मॉडल को चेंज करके इंडस्ट्री में कन्वर्ट कर दिया और कृषि को हमने पीछे छोड़ दिया। क्या रीजन था कि हरित क्रांति केवल जो हमने की उन्नीस सौ पैंसठ के दशक में, जब पैंसठ के दौर में गए तो हमने केवल तीन ही क्षेत्रों को जो है फोकस किया, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, और आज इस आंदोलन का 70-80% किसान केवल उसी क्षेत्र का है। भारत, पूरे भारत का किसान कहां गया और भारत किसान वर्ग में इतनी डिस्पैरिटी यानी असमानता कैसे चली आई? किसान को हम एक वर्ग में देखते हैं, लेकिन किसान में भी एक समृद्ध किसान और एक पिछड़ा हुआ किसान जिसको पीजेंट कहा जाता है इंग्लिश में, वो कहां है? वो इस पूरे आंदोलन में क्या मुझे एमपी का किसान, मुझे बिहार का किसान, यूपी का किसान तो नहीं दिखाई पड़ रहा है? तो ऐसी कंडीशन में आखिर इसके अंदर समस्या क्या है और भविष्य क्या है? क्या यह सुधार किए जाने चाहिए? अगर अर्थव्यवस्था की पहली क्लास में पढ़ा जाता है कि कृषि और संबंधित क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र कहलाता है, प्राइमरी सेक्टर कहलाता है, तो जब जब किसी भी अर्थव्यवस्था के किसी भी क्षेत्र को अपने लिए हक, निर्णय लेने का हक है, अपने को आगे बढ़ाने का हक है, तो सवाल है कि एग्रीकल्चर जो है वो एग्रीप्रेन्योर में कन्वर्ट क्यों नहीं हो सकता? एग्रीकल्चर एग्रीप्रेन्योर में क्यों नहीं कन्वर्ट हो सकता? और एग्रीकल्चर जिसमें भारत की 55% आबादी को डायरेक्टली रोजगार मिल रहा है, वो क्षेत्र कॉम्पिटेटिव यानी प्रतियोगी क्यों नहीं हो सकता? जब आज चारों तरफ हमारी इकोनॉमी में एक बाजार आधारित अर्थव्यवस्था दिखाई पड़ रही है, हम जब एडम स्मिथ के, हम इकोनॉमिक सर्वे में एडम स्मिथ के इनविजिबल हैंड की बात कर रहे हैं, अदृश्य हाथ की बात कर रहे हैं, और पूरी दुनिया में इसी तरह का मॉडल चल रहा है, तो भारतीय कृषि को इतने संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? भारतीय कृषि क्यों ताकतवर बन के अपनी इस आबादी को, 55% आबादी को भारत की, जो कि शायद कई देशों की कुल आबादी से भी कई ज्यादा होगी, उस आबादी को समृद्ध क्यों नहीं किया जा सकता? किसान बेचारा ही क्यों है? किसान आत्महत्या क्यों करे? किसान कल को एग्रीप्रेन्योर क्यों नहीं बन सकता? उसके पास भी अपना अच्छा मकान, अपनी अच्छी गाड़ी क्यों नहीं हो सकती? यह प्रश्न पूछा जाना बहुत जरूरी है। तो ऐसे सभी चीजें याद रखिएगा, ऐसी सभी चीजें जो आपके मत को विभाजित कर सकती हैं। जैसे अगर हम सिंधु नदी समझौते की बात करें, भारत में जलमार्गों की बात करें, नदियों को जोड़ने की बात करें, शहरीकरण की तीव्रता की बात करें, इंटेंसिफिकेशन ऑफ अर्बनाइजेशन और अर्बन स्प्रॉल, तुम कहोगे कि नहीं नहीं साहब, मैं कहा कि शहरीकरण तेजी से बढ़ना चाहिए, आप कहेंगे सर ते-, तेजी से बढ़ेगा तो प्रदूषण होगा, हमारी नदियाँ नष्ट हो जाएँगी।
लेकिन क्या होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इन दोनों के बीच में जब बैलेंस करना शुरू करोगे तो ये मुद्दों में कन्वर्ट हो जाएँगे। जहाँ पर भी जिस मुद्दे पर आपके पास विचारों की भिन्नता दिखाई पड़ती है, ये कुछ और कह रहे हैं और मैं कुछ और कह रहा हूँ और हम दोनों अपनी अपनी जगह लॉजिक सही है, उसी को इश्यू कहते हैं। और इश्यू को समझने के लिए उसको पास्ट लिंक करना, उसका प्रेजेंट की जो है वो महत्वपूर्ण चीजों को समझना और उसके फ्यूचर के बारे में बात करना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और जिस स्टूडेंट को ये तीनों वेब क्रिएट करना नहीं आता है वो फिर स्किप हो जाएगा, वो निकल जाएगा, वो अपनी राय नहीं रख पाएगा, वो ये नहीं समझ पाएगा कि मुझे किस डायरेक्शन में जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है। मैं आज अर्बनाइजेशन पे बात करूँ, दो क्वेश्चन आए मेंस में इस बार, लेकिन अभी मैं इसमें आपके मत को विभाजित कर दूँ, क्योंकि अगर आप अर्बन स्प्रॉल करोगे तो आप नेचुरल हैबिटेट को खत्म करोगे ही करोगे, आप अपनी नदियों को, अपनी भूमि को, अपने जंगल को, जीव जंतुओं को नष्ट करोगे ही करोगे। और अगर नहीं करोगे तो वहीं पर मैं जब आर्थिक विकास की बात करता हूँ तो तुम्हारे शहर जो हैं वो आर्थिक विकास का इंजन है। आज भारत के बावन शहर जो भारत की दो दशमलव चार प्रतिशत जमीन पर भी नहीं होंगे, इससे भी कम हिस्सा लेते हैं, भारत की जीडीपी में अस्सी प्रतिशत योगदान करते हैं। तो सवाल यह है कि आप किस तरफ जाना चाहोगे, आपको यहाँ पर एक बैलेंस अप्रोच लाना पड़ेगा और वो बैलेंस अप्रोच किसी मैगजीन को पढ़कर नहीं आ सकता, वो बैलेंस अप्रोच किसी फैक्ट को रटकर नहीं आ सकता। ज्यादातर टीचर जो हैं वो इवेंट्स पे फोकस करते हैं, ज्यादातर इंस्टीट्यूट इवेंट्स पे फोकस करते हैं। एब्सोल्यूट है, कितने लोगों को पद्मश्री मिला आपने याद कर लिया, क्यों मिला आपने याद कर लिया, भारत में क्या हुआ आपने डेट याद कर ली, लेकिन मुद्दा क्या था? मुद्दा है जहाँ पर आपसे डिबेट की जा सकती है, जहाँ आप किसी भी एक रास्ते पर जा सकते हो, लेकिन अपने रास्ते पर जाने के लिए आपके पास तर्क, आर्ग्यूमेंट्स प्रॉपर होने चाहिए। और अगर आपके पास आर्ग्यूमेंट्स हैं तभी आप upsc के प्रश्नों को सामना कर पाओगे, अदरवाइज आप उसमें एक तरफा जाकर कुछ भी लिखकर चले आओगे और नंबर जोड़ोगे, मुझे आठ नंबर मिलेंगे और वो तुम्हें एक नंबर भी नहीं देगा। तो ऐसी कंडीशन में यह बहुत जरूरी है कि आप अपनी कंट्री को जानो और उसके तीनों आयाम, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, उनको जोड़ते हुए इश्यूज को प्रिपेयर करो। और जब मैं इशू की बात करता हूँ तो यहाँ पर टीचर यानी पढ़ाने वाले को तुमसे ज्यादा रिसर्च करनी पड़ती है, क्योंकि किसी भी चीज के अतीत में झांकना एक बहुत चैलेंज होता है। वर्तमान में उसके परिदृश्य, उसकी प्रासंगिकता, उसकी जो कंप्रीहेंसिविटी है, उसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है और इसके बेस पे फ्यूचर का आधार बनाना और भी चैलेंजिंग होता है। लेकिन upsc की रिक्वायरमेंट यही है, वो आपसे इवेंट नहीं पूछ रहा है, वो कहता है मैं आपकी मेमोरी नहीं चेक करना चाहता, आपकी एनालिटिकल पावर चेक करना चाहता हूँ। जब भी आपका नोटिफिकेशन आएगा ऊपर पढ़ लेना, दस लाइनों में लिखा होता है कि हम कैंडिडेट की एनालिटिकल पावर को, मुद्दों को समझने की क्षमता को चेक करना चाहते हैं। और एक लाइन और लिखता है, कहता है कि कॉन्फ्लिक्ट यानी विवादों को समझने की क्षमता उसकी कैसी है। विवाद जहाँ पर सीधे सीधे, अब एक बड़ा डैम बनाना चाहते हो, एक बड़ा डैम बनाना चाहते हो, यह पता है कि अगर डैम बनेगा तो कई आदिवासी समुदाय वहाँ से विस्थापित होंगे ही होंगे। अब डैम बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, इस पर आपकी एक जो है वो तर्क आपके पास होना चाहिए। आर्ग्यूमेंट जहाँ विवाद जन्म ले रहे हैं, जहाँ हिंसा जन्म ले रही है, जहाँ पर समाज दो हिस्सों में बट रहा है, उन पर अपनी पकड़ बनाना एक सबसे चैलेंजिंग काम होता है। और मुझे लगता है कि आज की डेट में अगर इस बात को जस्टिफाई कोई कर सकता है तो सबसे बढ़िया गोपाल सर जस्टिफाई कर सकते हैं। अभी तक इनकी जो भी क्लासेस रही हैं बेहतरीन रही हैं, मुद्दों के साथ इन्होंने जोड़ा है वो बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि ये जो हिस्सा होता है आपका बहुत टाइम कंज्यूम करता है, बहुत टाइम कंज्यूम करता है। समझ में नहीं आता कि हम किसी का एडिटोरियल भी पढ़ रहे हैं तो हम उसका मत पढ़ रहे होते हैं, वो उस विषय पे क्या सोच रहा है आपको बिल्कुल नहीं पता, वो वामपंथी है, दक्षिणपंथी है, वो राइट विंग का है, लेफ्ट विंग का है, और आप केवल सोचते हैं कि एडिटोरियल पढ़ लिया, इसके पॉइंट्स बना लिए, अब मेरा काम पूरा हो गया। अब पता चला एग्जाम में जस्ट उसके अपोजिट क्वेश्चन पूछा है और उस समय आपके हाथ पांव कांप जाते हैं कि मैंने तो इसका अपोजिट आर्ग्यूमेंट तैयार ही नहीं किया, मैंने तो इसको मुद्दे के रूप में समझा ही नहीं, मैंने तो इसको एक इवेंट के रूप में अपने कॉपी में रख लिया। तो वहां जरूरी होता है कि एक व्यक्ति जो है वो लगातार मेहनत करे, लगातार आपको इस तीनों डायमेंशन से आपको परिचित कराए, तब जाकर जो है वो आप मुद्दों पे आपकी पकड़ होनी शुरू हो जाती है।